आज मैं बनाने जारे हूं गुजरात के एक बहुत ही फेमर्स से स्टेट फूट इसे भुंग्रा बटाटा या लसनिया बटाटा के नाम से जाना जाता है इसे बनाने में मैक्सिमम आपको 10 मिनट लगेंगे और इसमें हम एक तीखा चटपटा अलू बनाते हैं और उसके साथ ये फ्राइम सर्फ करते हैं तो आप इस मूँ में पानी ला देने वाली चटपटी और तीखी रेस्पी को जरू ट्राई करें यह आपको बहुत पसंद आएगा अगर आपको मेरी रेस्पीत अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करना पिल्कुल न भूले तो चलिए आज की रेस्पी शुरू करते हैं लसनिया बटाटा या फिर लहसुन वाले आलू बनाने के लिए एक मिकसर जार लेंगे और उसमें हम 20-25 ग्राम के करीब छीला हुआ लहसुन डाल देंगे हम इसे ब्लेंड कर लेंगे मसाले को हमें सुखा ही रखना है तो इसे ऐसे ब्लेंड कर ले अगर आपका मसाला नहीं पीछ रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी आड़ कर सकते हैं तो यहां पे हम देख लेते हैं, तो मसाली को एकदम पेस्ट नहीं बनाए, थोड़ा सा हम इसे दरदरा रखेंगे, तो यह हमारा मसाला पेस्ट रेडी हो चुका है, यहां पे आप देख सकते हैं, हमने इसका पूरा पेस्ट नहीं बनाए, तब हम चलते हैं, नेक्स टेप में जहां पे gas on करके एक पैन में तेल गरम करेंगे तेल हम इसमें थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगी तेल के गरम होते ही हम इसमें उबला हुआ आलू डाल देंगे तो चार मीडियम साइज की आलू को उबाल के मैंने छिलका निकाल के ऐसे काट लिया है आलू को बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करें बस मीडियम फ्लेम पे तीन सीटी लगाए तो यहां पे यह आलू डाल देती हूँ मैं आलू को हमें मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए फ्राई कर लेना है ताकि आलू के उपर एक अच्छी सी क्रिस्पी लेयर आ जाए यहां पे आप इसे ऐसे पलटते रहें आप चाहे तो ज़्यादा तेल में इने डिप फ्राई भी कर सकते हैं थोड़ी दिर बाद हम देखेंगे कि यहां पे आलू जो है हलका सा फ्राई हो चुक है इसके उपर ऐसे ब्राउन लेर देख रही है तो बस इसे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है और इसे हम निकाल लेंगे ऐसे प्लेट में तो पहले हमने मसाला बनाया है फिर यह उबला हुआ जो आलू था उसे फ्राई करके निकाल लिया है अब हम चलते हैं फाईनल प्रोसेस में तो आलू को मैं अलग रख देती हूँ और सेम पैन में जो बचा हुआ तेल है उसमें हम यह मसाला डाल लेंगे अगर तेल कम है तो थोड़ा ज़्यादा एड़ करें और ज़्यादा है तो निकाल ले तो यहाँ पे यह जो हमने पेस्ट बनाया था यह तेल में डाल दे गैस का फ्लेवर यहाँ पे लो रखे या फिर बंद कर दे तो यह मसाला डालने के बाद हम इसे यहाँ पे पूरा मसाला में यूज कर लेती हूँ और मिला दे इसे मसाले को हम 1-1.5 मिनट तक लो फ्लेम पे तेल में पका लेंगे ताकि इसका जो कच्छा फ्लेवर है वो निकल जाए तो इसे ऐसे मिलाते हुए भूल ले जैसे ही मसालों से अच्छे खुश्बू आने लेगी हम इसमें पानी डाल देंगी तो यहाँ पे मसाला हमारा पग गया है 1-3 cup के करीब पानी डाले पानी का इस्तमाल इसमें बहुत जादा नहीं करना है तो यहाँ पे ये 1-3 cup पानी डाल लिया है मैने मसालों को अच्छे से मिला दे अब आप यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम कर सकते हैं मैंने यहां पर अभी तक लो रखा है तो जैसे ही मसाला अच्छे से पानी में मिल जाएगा हम पैन को कवर कर देंगे और 2-3 मिनद तक इसी मीडियम फ्लिम पे भूल लेंगे दो-3 मिनद बाद पैन का ढखकर नटाए मैंने और मसालो के उपर तेल लिखने लगाया है मतलब मसाला हमारा अच्छे से पग्या है यहाँ पर आप देख सकते हैं तब हम इसमें ये उबला हुआ आलू डाल देंगे उबला हुआ नहीं उबला के जो हमने फ्राई करके रखा है तो ये फ्राई के आप आलू डाल दे आलू डालने के बार हम इसमें डाल देंगे नमक नमक कर इस्तमाल अभी तक हमने नहीं किया ह तो सुवाद के अनुशार नमक डाल दें और नमक डालने के बाद आलू और मसालो के छुशन मिला दें एक मिनट बाद हम पैन का धकन अटाएंगे यहाँ पर और यह हमारा गुजराती चाट या फिस सबजी जो बोले वो रेडी हो चुका है आलू तो दिखने में बहुत ही मज़ेदार लग रहा है तो हमने इसमें बहुत सारा तीखा मसाला यूज किया है तो अब हम इसे थोड़ा सा चटपटा बनाते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे गयास को बंद कर देंगे और उसके बाद हम इसमें दो बड़े चमस नीबू का रस जाल देंगे नीबू का रस गयास को आफ करने के बाद डाले आप इसकी जगह इमली या फिर आमचूर का पाउडर भी आड़ कर सकते हैं अब हम इसके उपर ये धन्या पत्ता डाल देंगे बारी कटा हुआ धन्या पत्ता इसमें जरूरी है धन्या पत्ता डालने के बाद थोड़ा सा चाट मसाला इसके उपर स्प्रिंकल कर देंगे तो इसका टेश जो है वो और भी बढ़ जाएगा तो हो गए ना तीखा और चटपटा को कॉम्बिनेशन तो ये हमारा चाट जो है वो रेडी हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे अच्छे से मिला दे अब हम इसे गैस से हटा देंगे और अब हम फ्राइम्स को फ्राइ कर लेंगे तो यहाँ पर यह मिला दिया मैंने इसे मैं हटा देती हूँ और एक कड़ाही में तेल गरम करने के लिए मैंने पहले से रखा है तो इसे हम इस येलो वाले फ्राइम्स के साथ सेफ करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है यह बच्मिन में तो हमने इसे उंगलिया में लगा के खाया था हमारे यहाँ यूपी विहार में इसे फोफी बोलते हैं बाकी अलग का मुझे नहीं पता तो हाई फ्लेम पे हम यहाँ पे यह सारे फ्राइम्स को तल लेंगे यहाँ पे आप देखिए तेल गरम है उसके बाद इसमें डालें और उसके बाद हलका साई से ऐसे मिलाएं तो यह ऐसे ही फूल जाएंगे तो ये हमने ये फ्राइम्स को फ्राई कर लिया तो चाट तो हमने बना के रखा है और साथ में ये फ्राइम्स दल लेंगे और उसके बाद हम इसकी प्लेटिंग करेंगे तो हम चलते हैं प्लेटिंग करने के लिए तो सर्फ करने के लिए ये जो आलू है वो ऐसे सेंटर में निकाल लें और आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा दिख रहा है प्लस इसमें लहसुन और हमने जो नीबू का प्लस धन्या पत्ता का चाट मसाला का बहुत सार फ्लेवर डाला है तो यह सुनके ही मूँ में पानी आ रहा है तो यह आलू ऐसे निकाल लेंगे और उसके साथ जो हमने यह फ्राइम्स फ्राइए किये हैं वो ऐसे किनारों पे रख देंगे तो आप चाहें तो ऐसे इसकी वर से यह आलू खाए और उसके साथ यह फ्राइम्स खाए या फिर जो ट्रेडिशनल तरीका है कि फ्राइम्स ऐसे उठाए और उसके साथ ऐसे आलू को ऐसे प्रिक करके और उसके बाद एक साथ खाए तो आप इस गुजरात की फेमस स्टेंट फूट की रेसिपी को जरूर ट्राई करें, बहुत इतनी खौट चटपटा रेसिपी है, अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हूँ तो देज आप में वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रिक करें और मेरे चैनल को सब्स के लाइक अना बूलें